इस वीडियो को आप एक मिनट स्किप करके भी प्ले कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? हम फिर से वापस आ चुके हैं एक नए वीडियो के साथ। तो गाइज, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और इस हमारी बेल आइकन को भी दबा दीजिए। इस वीडियो को लाइक करिए, comment करिए और अपने फ्रेंड के साथ, फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर करिए। गाइज, हम बहुत सारे वीडियोज़ आपके लिए लाते रहते हैं, पूरे न्यूज़ से रिलेटेड जो भी वायरल मटेरियल होता है, जो भी बड़ी बड़ी डिबेट होती है, सबका हम आपके लिए प्रॉपर वीडियो लाते रहते हैं। तो आप हमारे चैनल से बने रहिए।
तो हमने देखा कि कुछ प्राइवेट भी ऑर्गेनाइजेशंस इन्वॉल्व हुई, आठ आठ हज़ार, नौ नौ हज़ार सिर्फ टेस्टिंग के हुए, जबकि वैसे पाँच छः सौ रुपये में टेस्टिंग होती थी। अब वैक्सीन्स की बात हो रही है। अभी आप लोगों ने फेडरल गवर्नमेंट ने, ड्रैप ने कोई प्राइस रिकमेंडेशन की है स्पुतनिक की, आठ से साढ़े आठ हज़ार के दरमियान में दो शॉट्स होंगे। चाइना की एक नई कंपनी आई है, उसका हमने साइनोफार्म नहीं, एक और कंपनी को आप लोगों ने इजाज़त दी है आठ नौ हज़ार का। अब इंडिया के अंदर ये एक सौ साठ रुपये से लेकर दो सौ दस रुपये का शॉट लग रहा है वायरस का, वो खुद बना रहे हैं, ठीक है, that is a different story, पर स्टिल इतना फ़र्क।
कैनसाइनो।
और इनका किस तरह अब होगा क्वालिटेटिवली, कैसे कौन सुपरवाइज करेगा? आपको टेस्ट के अंदर याद है, फिर आप लोगों ने हटवा भी लिया था एक एक बहुत बड़ी चेन से, आपने टेस्टिंग रुकवा भी दी थी क्योंकि टेस्ट की क्वालिटी बिल्कुल डिपेंडेबल नहीं रही थी। तो ये बड़ा सीरियस इशू है। इसके what are the safety measures in place और प्राइस का इतना फ़र्क क्यों है?
देखिए सबसे पहली बात तो प्राइस का जी मैं आपको बता देता हूँ, जो सबसे पहले तो अवेलेबिलिटी की और जो प्रोविज़न की बात है, सरकार हुकूमत कमिटेड है कि हर पाकिस्तानी को जो वो लगवाना चाहता है उसको वैक्सीन मुहैया की जाएगी बग़ैर किसी कॉस्ट के। लेकिन दुनिया के अमीर तरीन मुल्क जो हैं वहाँ पर भी महीनों लग रहे हैं वैक्सीनेशन स्टार्ट होने से पॉपुलेशन को कवर करने के लिए। अगर कोई मुखय्यर शख्स ये चाहता है कि वो ये इंतज़ार ना करे, वो कम उम्र है, उसकी पैंतीस साल उम्र है, चालीस साल उम्र है, वो नहीं चाहता कि इंतज़ार करे और वो अपनी जेब से पैसा देने को तैयार है, तो ये एक ऑप्शन वहाँ पर खोला जा रहा है उन लोगों के लिए। मेरी अपनी ज़ाती राय के अंदर ये बहुत बहुत ही थोड़ी तादाद होगी पाकिस्तानियों की जो इस ऑप्शन के ऊपर जाएंगे। उसका कानून है, कानून बड़ी सादा सी बात कहता है, बिल ऑफ लेडिंग होगा, उस बिल ऑफ लेडिंग के ऊपर जो है जो प्राइस आएगी उस प्राइस से एक प्री डिटर्मिन्ड मार्कअप जो है वो चालीस फ़ीसद जो है वो पैकिंग डिस्ट्रीब्यूशन वाला का है और पंद्रह परसेंट रिटेल मार्जिन उसके अंदर दिया हुआ है, वो प्राइस डिटर्मिन हो जाएगी और साथ एक एफिडेविट ले लिया जाएगा उससे। जो वो कानून कहता है उसी के मुताबिक वहाँ पे इम्प्लीमेंटेशन होनी है। आ, वो महंगी है, वो हर पाकिस्तानी के लिए नहीं है वो।
आप ये कह रहे हैं कि जो इंपोर्टर होगा वो सप्लायर की परचेज प्राइस पे 40 फीसद ऐड करके उसको इजाज़त होगी बेचने की, उससे ज़्यादा नहीं।
वैक्सीन, लेकिन जैसे मैंने कहा जी, वो चालीस फ़ीसद है जो उसका कॉस्ट के लिए अलाउ किया गया है। वो पूरा ड्रैप के कानून के अंदर पूरी तफसील से लिखा हुआ है कि क्या चीज़ है और पंद्रह फ़ीसद इज़ द प्रॉफिट मार्जिन जो कि अलाउ किया गया है।
अच्छा, दूसरा
और ये पुराना ड्रैप का लॉ है, ये नया लॉ नहीं है।
दूसरा सर ये बताइए कि ये बिकॉज बहुत इस मुल्क में इस वक्त चल रहा है, वैक्सीन से लोग डर रहे हैं, वो समझते हैं चाइनीज़ वैक्सीन है तो चाइनीज़ बैटरी सेल की तरह है, चल गया चल गया, दो साल चल गया, ना चला तो दो मिनट भी ना चला। हमें डिटेल्स वैक्सीन्स की टेक्निकल और सब कुछ क्यों आप लोगों ने वेबसाइट्स पे नहीं डाली हुई कि हमें पता हो एफिकेसी क्या है? आपका बयान आ जाता है, किसी का आ जाता है, अच्छा बुरा है। फिर prime Minister की जो अचानक हुआ उस पर भी कन्फ्यूजन पड़ गई, होनी नहीं चाहिए थी, बट एनीवे हमें ये किस तरह पता लगेगा कि जो अब ये भी स्पुतनिक भी आ रहा है, दूसरा भी चाइनीज़ वेरिएंट ब्रांड आ रहा है, कैसे हम इसको वैल्यूएट करेंगे?
देखिए, ये इवैल्यूएट तो मालिक मैं भी नहीं कर सकता ना, मेरा मैं एक्सपर्ट नहीं हूँ। तो आपके यहाँ निज़ाम क्या है, एक ड्रग रेगुलेशन अथॉरिटी की एक एक्सपर्ट्स कमेटी है, वो experts committee international literature review करता है, जो दुनिया की एडवांस जुरिस्डिक्शन जिनको कहा जाता है हेल्थ रेगुलेशन के लिहाज से, उनके फ़ैसले देखते हैं। ये साइनोफार्म वाला मसलन जो है, आ, मेरे कुछ रिश्तेदार जो हैं वो यूएई में भी रहते हैं, वहाँ पे जहाँ पे कई मुख्तलिफ़ किस्म की वैक्सीन अवेलेबल हैं, वैक्सीन ऑफ चॉइस जो है वो साइनोफार्म थी। उनके दुबई के रूलर जो हैं वो और अच्छी खासी माशाल्लाह पैंसठ सत्तर साल की एज के वो साइनोफार्म लगा रहे हैं। ज़ाहिर है इसको टेक्निकल कमेटी ने रिव्यू भी किया हुआ है। अगर पाकिस्तान के सदर उसको लगा रहे हैं, पाकिस्तान का हेल्थ मिनिस्टर उसको लगा रहा है, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म लगा रहे हैं, तो ज़ाहिर है कि एक एतमाद है कि ये जो वैक्सीन दी जा रही है ये सेहत के लिए ठीक है। जहाँ तक उसकी टेक्निकल डिटेल्स का है वो मैं
वैसे इस पे आप वाउच कर रहे हैं, इस पे इस पे आप इस पे इस पे आप पर्सनली वाउच कर रहे हैं कि जो आर्मी चीफ ने लगवाई है, जो prime Minister साहब ने लगवाई है, सदर साहब ने लगवाई, वो साइनोफार्म है। सोशल मीडिया पे चल रहा है कि जी इनको तो फाइजर की लग गई है और बाकियों को साइनोफार्म लग रही है।
<laughs> सर, आर्मी चीफ का मुझे आर्मी चीफ का नहीं मुझे पता कौन सी लगी है, लेकिन सदर साहब का, वज़ीर आज़म का और हेल्थ मिनिस्टर, इन तीनों का तो मैं वाउच कर सकता हूँ कि इन तीनों को साइनोफार्म लगाई गई है। और आगे जब भी मेरी बारी आएगी, मेरे एज ग्रुप की बारी आएगी, तो अगर आप मुझसे पूछें इस वक्त की चॉइस अगर आपको दे दी जाए कौन सा लगाऊं, तो मैं तो साइनोफार्म लगाऊंगा।
अच्छा, एक, एक,
इस रीजन के अंदर इतने लोगों को लग चुकी है और अल्हम्दुलिल्लाह ठीक रहे।
एक चीज़ तो पता लग गई ना कि आप अभी जवान हैं, सिक्सटी से नीचे हैं, आपके ग्रुप की अभी बारी।
तो गाइज़ ये वीडियो यहाँ पर होता है ख़त्म, आप यहाँ से ये वीडियो छोड़कर जा सकते हैं। तो Pakistani media डिस्कस कर रहा था पाकिस्तान में जो वैक्सीन के प्राइस हैं और भारत में जो वैक्सीन के प्राइस हैं उसे लेकर पाकिस्तान में काफ़ी हड़कंप मचा हुआ है। आपको बता दें पाकिस्तान में वैक्सीन का प्राइस जो रशियन वैक्सीन है उसका तेरह हज़ार रुपये है और जो चाइनीज़ वैक्सीन है उसका दस हज़ार रुपये है। और भारत में यही वैक्सीन गवर्नमेंट हॉस्पिटल में मिल रही है फ्री में, और जब सरकार ने बोला है कि प्राइवेट हॉस्पिटल में जब ये वैक्सीन आएगी तो ये मिलेगी ढाई सौ रुपये पर डोज के हिसाब से। तो आप समझ सकते हो पाकिस्तान से भारत में वैक्सीन कितनी ज़्यादा सस्ती है। और पाकिस्तान के लोग, आपको पता होगा पाकिस्तान का मीडिया पिछले एक महीने से अब काफ़ी ठंडा पड़ गया है और पाकिस्तान की तरफ से कुछ ऐसे शाइन आ रहे हैं जैसे कि पाकिस्तान भारत के साथ रिश्ते अच्छे करना चाह रहा है।
आपको बता दें, पाकिस्तान में कपास बिल्कुल नहीं है, पाकिस्तान में गेहूँ की बहुत कमी थी और जिसके कारण वहाँ पर गेहूँ था बहुत महंगा। तो पाकिस्तान के लोग चाहते हैं कि भारत के साथ व्यापार मतलब ट्रेड हो, और इसमें ऐसा लग रहा है कि अब पहले तो लग रहा था कि अमेरिका रोल प्ले कर रहा है, लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि इसमें सऊदी अरब और यूएई का बहुत बड़ा हाथ है कि भारत पाकिस्तान के रिश्ते अच्छे हों। भारत पाकिस्तान के रिश्ते अच्छे होंगे तो सऊदी अरब यूएई ने ऐसा कुछ प्लान किया है कि इन दोनों देशों के रिश्ते सुधरने चाहिए। तो हो सकता है कि पाकिस्तान पाकिस्तान अब इस बार कश्मीर पर कंप्रोमाइज़ कर ले। आपको पता है कि यूएई और सऊदी अरेबिया को बिल्ड करने में भारतीयों का कितना बड़ा हाथ है और उनका इन्वेस्टमेंट भी भारत में कितना ज़्यादा है। आपको पता होगा यूएई और सऊदी अरेबिया ने पाकिस्तान के अभी जो वर्कर्स थे उनको बैन भी करना शुरू कर दिया था, क्योंकि पाकिस्तान एक नया इस्लामी ग्रुप बनाने की तरफ जा रहा था जिसमें टर्की था, मलेशिया था, पाकिस्तान था, और उसके कारण सऊदी अरेबिया ने पाकिस्तानियों को वहाँ पर वीज़ा तक बैन लगा दिए थे। अब शायद लेकिन पाकिस्तान की मतलब जो कोई पाकिस्तान के पास कोई रास्ता नहीं है तो पाकिस्तान शायद सऊदी अरेबिया की बातें सुनने लगा है, तो इस वजह से पाकिस्तान ठंडा पड़ने लगा है। तो अब देखते हैं आगे होता है क्या। दोस्तों, आपको क्या लगता है भारत के लिए जो पाकिस्तान की तरफ से कुछ ऐसे ठंडे ठंडे रिस्पॉन्स आ रहे हैं तो इसमें क्या रीज़न है, और क्या भारत को पाकिस्तान के साथ ट्रेड चालू करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए? comment बॉक्स में अपने सुझाव ज़रूर लिखें। आपको वैसे भी पता होगा भारत की बनी कोविशील्ड वैक्सीन पाकिस्तान को जल्द ही साढ़े चार करोड़ डोजेस मिलेंगे। हालांकि ये एक साथ नहीं मिलेगी, थोड़े थोड़े अमाउंट में मिलेगी, लेकिन बहुत जल्दी पाकिस्तान को ये मेड इन INDIA vaccine मिलने वाली है, जो गावी के थ्रू होगी, जो गरीब देशों को मिलती है। तो दोस्तों, ये वीडियो यहाँ पर होता है ख़त्म। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, comment बॉक्स में अपने सुझाव जरूर दीजिए।